गर्मियों के मौसम में आम का इंतजार सभी को होता है। इस टेस्टी फल को खाने के लिए हर कोई बेचैन रहता है। ये फ्रूट ही ऐसा है जो अपने स्वाद और अपने खुशबू से सबका मन जीत लेता है और ये हमारी बॉडी को गर्मियों में ठंडा भी रखता है। इसके साथ साथ इसमें होता है protein, carbohydrates, fat, fibre, potassium, magnesium और विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसके साथ साथ फलों के राजा में एंटीऑक्सीडेंट भी होता है, तो इसलिए ये हमारे लिए बहुत फायदेमंद होता है। लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं जो हमें आम को खाते समय ध्यान में रखनी चाहिए। आम को खाते समय नहीं, आम को खाने से पहले। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि हमें फल खाते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, लेकिन फ्रूट खाने से पहले भी हमें कुछ बातें हैं जो ध्यान में रखनी होती हैं ताकि हम उनके साइड इफेक्ट से खुद को बचा सकें। और आज उसी बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। और अगर आप सब जानना चाहते हैं वो कौन से है साइड इफेक्ट और किन बातों का हमें ध्यान रखना है फ्रूट खाने से पहले, तो जुड़े रहिए इस वीडियो के अंत तक मेरे साथ। फ्रेंड्स, आपने एक बात नोटिस की होगी, जब हम लोग छोटे थे और हमारे घर में आम आया करते थे तो हमारे दादा दादी, नाना नानी आम को कुछ घंटों के लिए पानी में भिगो दिया करते थे। अक्सर हमें लगता है कि इसके पीछे हो सकता है कि वो चाहते थे कि जो इसकी गंदगी है वो साफ हो जाए, इसमें जो केमिकल है वो अच्छे से निकल जाए, तो जो काफी हद तक सही भी है। लेकिन इसके पीछे कुछ और कारण भी है जिसे हम नहीं जानते। अक्सर हम लोग क्या करते हैं, जब भी हम मार्केट से फ्रूट या आम लाते हैं तो उन्हें हम लाते हैं और सीधा खाने लग जाते हैं, पानी में से वॉश करते हैं जस्ट वन सेकेंड और उसे हम काट कर खा लेते हैं, जो कहीं ना कहीं हमारे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हैं। इसके पीछे क्या कारण है? इसके पीछे का कारण है इन फ्रूट्स में पाया जाने वाला phytic acid. अब आप सोच रहे होंगे phytic acid क्या होता है। Phytic acid एक तरह का nutrition होता है जो हमारे शरीर के लिए बुरा और अच्छा दोनों हो सकता है। ये एक एंटी न्यूट्रिएंट कंपाउंड है जो सभी फ्रूट्स, वेजिटेबल और नट्स में पाया जाता है। और इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है हमारी बॉडी में जिंक, आयरन, कैल्शियम और बाकी मिनरल्स के एब्जॉर्प्शन को ब्लॉक कर देना, जिससे हमारी बॉडी में मिनरल्स की कमी होने लगती है। बिना भिगोए आम खाने से हमारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है, जिससे शरीर में थर्मोजेनिक का प्रोडक्शन होता है। दरअसल ये थर्मोजेनिक वही है जो आपको एक्ने, कॉन्स्टिपेशन, सिर दर्द जैसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। लेकिन अगर आप आम को कुछ घंटे के लिए भिगो कर रख देते हैं तो आप इस प्रॉब्लम से खुद को बचा सकते हैं। इसके साथ साथ आम फैट बर्नर का काम भी करता है। अगर आप वेट लॉस की जर्नी में हैं, आप आम को सही ढंग से खाते हैं तो आप अपनी बॉडी में से फैट को भी कम कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप सुबह खाली पेट आम खाते हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छा रहता है, ये आपकी बॉडी को एल्कलाइन कर देता है। I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, इंफॉर्मेटिव लगी होगी और आप भी आज के बाद आम को धोकर नहीं, आधा घंटा पानी में भिगो कर खाएंगे और खुद को इन प्रॉब्लम से बचाएंगे। Thank you so much. See you next video. Till then, bye bye, take care, stay healthy, stay happy.